गुड मॉर्निंग। आज जो टॉपिक हम लोग पढ़ रहे हैं वो टॉपिक क्या है? Thermoperiodicity. क्या है? Thermoperiodicity. और इसी को क्या बोलते हैं? Thermoperiodism बोलते हैं। हिंदी में इसे क्या बोलते हैं? तापकालिता। इसको क्या बोलते हैं हिंदी में? तापकालिता, तापकालिता। तो ये तापकालिता है क्या? देखिए यहाँ पे दो टर्म से ये बन रहा है, एक क्या है? थर्मो, और ये क्या है? पीरियोडिसिटी। देखिए थर्मो मतलब थर्मस, थर्म मतलब गर्म, हॉट, या कह सकते हैं तापमान। इसका हिंदी क्या करेंगे? गर्म भी बोल सकते हैं। और थर्मो मतलब क्या होता है? तापमान भी होता है, तापमान हो गया। और पीरियोडिसिटी मतलब पीरियड, मतलब क्या हो गया? क्या हुआ? पीरियड। पीरियड मतलब क्या होता है? समय। समय को ही क्या कहते हैं हम लोग यहाँ पे? काल भी कहते हैं, नहीं? तो इसका हिंदी क्या हो गया आपका? Thermoperiodicity मतलब तापकालिता। तो वास्तव में तापकालिता है क्या? किसी भी क्षेत्रों में जो ताप का मान होता है ना, उसमें जो परिवर्तन आ रहा है समय के सापेक्ष, उसी को क्या कहते हैं? उस क्षेत्र का तापकालिता कहते हैं। तो तापकालिता किसे कहते हैं? कि किसी भी क्षेत्र में या किसी भी जगह पर समय के सापेक्ष जो वहाँ का तापमान में परिवर्तन होता है उसे क्या कहते हैं? तापकालिता कहते हैं। आप लोग मोबाइल में देखे हो, सुबह में देखोगे तो लिखल रहेगा कि नाइन डिग्री सेल्सियस, अभी आठ भी, उसके बाद दिन निकलता है तो बारह पंद्रह, इस तरह से। तो क्या है कि समय के सापेक्ष यानी कि सुबह में तापमान कम है और दिन में तापमान बढ़ रहा है, उसी तरह रात में भी क्या होता है? तापमान में अंतर होता है। तो यानी एक दिन में भी अलग अलग अवधि में क्या है, ताप में अंतर हो सकते हैं। और हो क्या सकते हैं? होते हैं। तो ठीक इसका दूसरा क्या हो जाएगा? कभी देखो ठंडा का समय है, हम लोग स्वेटर वेटर सब पहन के आए हुए, जैकेट है, तो ये क्या है? कम तापमान कारण है। क्या आप भी इस एक महीना बाद लगता है कि आप में से कोई स्वेटर या जैकेट पहन का हो गया? गलती से कहा दिन एक महीना बाद मतलब फरवरी के लास्ट तक में बारिश उरिश भी हो तो भी कम से कम जैकेट तो पहन के नहीं आ रहे होंगे। क्या ऐसा क्यों होगा? क्योंकि एक महीना बाद यहाँ पे धूप होने वाली, गर्मी आने वाली नहीं, मार्च अप्रैल के लमसम में गर्मी आएगी। तो हम क्या देख रहे हैं कि मौसम मौसम में परिवर्तन के कारण भी ताप में अंतर आ रहा है, तो प्रतिदिन भी ताप में अंतर आ रहा है। तो कह तो प्रतिदिन ताप में अंतर भी क्या करता है, जीवों की क्रियाओं को प्रभावित करता है। और मौसम के ताप में परिवर्तन तो जीवों की क्रिया में पर, प्रभाव डालता ही डालता है। इसी को क्या कहते हैं, तापकालिता कहते हैं। यानी क्या, ताप में होने वाला परिवर्तन है तापकालिता। यदि एक लाइन में जवाब पूछा जाएगा तो क्या बोलना है कि तापकालिता क्या है, ताप में होने वाला परिवर्तन है। अब जब ताप में परिवर्तन होगा तो क्या करेगा, जीवों के स्वभाव पर, व्यवहार पर क्या करेगा, अपना प्रभाव उत्पन्न करेगा। जिसको क्या बोल देंगे कि ताप में होने वाला परिवर्तन जो कि जीवों की क्रियाओं को भी क्या करता है, प्रभावित करता है, जीवों के क्रिया का नियंत्रण करता है, उसे क्या कहते हैं, तापकालिता कहते हैं। तब डैश देख लिखिए तापकालिता लिखिए, किसी क्षेत्र में, किसी क्षेत्र में नियमित रूपों से, नियमित रूपों से, किसी क्षेत्र में नियमित रूपों से तापमान में होने वाला परिवर्तन, तापमान में होने वाला परिवर्तन जिसके प्रति जीव अपने, जिसके प्रति जीव अपने क्रियाओं में परिवर्तन लाते हैं, परिवर्तन लाते हैं, अर्थात ताप के अनुसार क्रियाएं करते हैं, अर्थात ताप के अनुसार क्रियाएं करते हैं, इसे ही, इसे ही तापकालिता कहते हैं, इसे ही तापकालिता कहते हैं। इसे ही क्या कहते हैं सर, तापकालिता कहते हैं। क्या बात है, एकदम चिंता में नजर आ रहे हो सब। तुम्हारी वन पीस कहाँ रही है? चलिए आगे लिखते हैं हम लोग। तापकालिता का प्रकार लिखिए। तापकालिता का प्रकार, तो कौन बताओगे तापकालिता कितने प्रकार के होते हैं? कौन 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 बिलीव कर रहे हैं तुम पर, बताओ कौन कौन? तुम इन दो बोली पहले, तुम बोलो बादल। तुम तो जवाब दे रहा था जब उससे पूछ रहे थे, उधर पूछ रहे थे, तुम तो इधर जवाब दे रहा था। तुम लोग को कॉन्फिडेंस नहीं है कि हम सही बोल सकते हैं। मैंने बताया ना कि तापकालिता दो प्रकार के होते हैं, जस्ट समझाने के समय मैंने बताया था। प्रतिदिन ताप में परिवर्तन हो रहा है और मौसम के अनुसार भी ताप में परिवर्तन हो रहा है। तो इस आधार पर कितने प्रकार के हो गए? दो प्रकार के। प्रतिदिन जो ताप में परिवर्तन हो रहा है ना, और उसके प्रति जो हम लोग अनुक्रिया दर्शाते हैं उसे दिवा ताप आवर्तिता कहते हैं। उसे क्या बोलते हैं? दिवा ताप आवर्तिता कहते हैं। तो ये ताप आवर्तिता कितने प्रकार के हो गए? दो प्रकार के। एक क्या हो गया? दिवा ताप आवर्तिता। क्या हो गया? दिवा, दिवा मतलब दिन, ताप आवर्तिता। ऐसे भी साइंस का टीचर की हिंदी बड़ा कमजोर होता है, ठीक। दूसरा क्या होगा कि मौसम के अनुसार जो ताप में परिवर्तन होता है, किसके अनुसार? मौसम के अनुसार जो ताप में परिवर्तन होता है उसे क्या बोलते हैं? मौसमी ताप आवर्तिता, मौसमी ताप आवर्तिता कहते हैं। तो हम लोग पहला क्या लिखेंगे? दिवा ताप आवर्तिता। लिखिए, पहला लिखिए दिवा ताप आवर्तिता। क्या हो जाएगा? ड्यूर्नल Thermoperiodicity. दिन का क्या होता है? डे होता है, ठीक। इसमें लिखिए यह जीवों द्वारा, यह जीवों द्वारा दिन के ताप में, यह जीवों द्वारा दिन के ताप में या तापक्रम में परिवर्तन के प्रति, परिवर्तन के प्रति, परिवर्तन के प्रति अपनाई गई, अपनाई गई अनुक्रिया है, अपनाई गई अनुक्रिया है।
अच्छा ये बताओ, सुबह में ज़्यादा तापमान होता है कि दिन में? चलिए एक और टाइम पूछते हैं। चौबीस घंटा में कितना बजे सर्वाधिक तापमान होता है? सामान्य परिस्थिति, एक समान परिस्थिति में, क्योंकि मानिए बादल वाली रात हो जाए वगैरह कुछ ऐसा क्लाइमेटल जो कंडीशन हो उसको छोड़ के सामान्य रूप से तो कितना बजे सर्वाधिक तापमान होता है? एगो बोला है बारह से एक बीच, तुम बोला है तीन, और कोई? ये सब तो अठवां नौवां बच्चा जनरल नॉलेज में रट लेता है रे। कोई नहीं। मैं आपको बता दूं कि दोपहर में दो बजे, बारह बजे नहीं, दो बजे दिन में सर्वाधिक तापमान होता है। उसी तरह रात में दो बजे रात्रि के बारे में माना जाता है कि सबसे कम तापमान होता है। ठीक, यदि बादल वाली रात नहीं हो तब वो टाइम कर रहे हो, यदि बादल वाली रात हो तो कभी कभी दिन से ज़्यादा गर्म रात हो जाती है। अभी देखो ज़्यादा दिन में कई दिन आप महसूस किए होंगे कि दिन में तापमान कम है और रात में तापमान अधिक हो गई, क्योंकि जिस उस रात में क्या हो, आकाश बादल हो, यहाँ से जो एनर्जी है वो रिड्यू क्या नहीं परावर्तित होकर अंतरिक्ष में नहीं जा रही है, तो वो रात गर्म हो जाती है, लेकिन समान रूप से होता है। तो कहने का तात्पर्य मोटे मोटे तौर पर यह है कि सुबह में तापमान क्या होता है, कम होता है, और दिन में तापमान अधिक होता है। तो बताओ तो हम लोग कब सक्रिय होते हैं, रात में कि दिन में? दिन में। तो हम लोग अधिक ताप में सक्रिय होने वाले नहीं, डोर्नल एनिमल है नहीं, हम लोग हैं जानवर। कहती है नो सर, तो क्या है तुम? तुम जानवर नहीं हो, हम लोग जानवर नहीं तो क्या है, मनुष्य। उसी तरह कुत्ता भी सोचता होगा कि हम जानवर थोड़े, हम कुत्ता है। बंदर वो सोचता होगा हम बंदर थोड़े, मतलब हम जानवर थोड़े, हम तो बंदर हैं। जैसे हम लोग को ये भ्रम है ना कि हम लोग जानवर नहीं हैं, हम लोग मनुष्य हैं, इसी तरह तो गाय भी सोचती होगी कि हम जानवर थोड़े, हम तो गाय हैं। देखिए बाबू, Biology पढ़ रहे हो ना, इसके मूल चीज़ को समझिए। जो ऑटोट्रॉपिक है, मतलब भोजन खुद से बनाता है, वो पौधा कहला रहा है, हरित लवक उसमें है नहीं, और उसको छोड़ के जो भी है वो क्या कहला रहा है, जंतु। जंतु को अंग्रेजी में क्या कहते हैं, एनिमल। एनिमल बोले तो जानवर। तो हम लोग क्या हैं, जोर से बोलो, जानवर।
जी सर, जानवर।
हम लोग सब जानवर है, इसी बोला है तो मतलब सोच के नहीं कहना। हाँ, जानवर में जो कैटेगरी है वो कैटेगरी किसका है? मनुष्य का है, मेमेलियन का है, एक कैटेगरी मात्र है। इसका मतलब ये थोड़े है कि हम लोग जंतु श्रेणी से, एनिमल श्रेणी से निकल के अलग श्रेणी में आ गए, ऐसी कोई बात नहीं। ठीक, चलिए लिखिए। तो दिवा ताप आवर्तिता लिखा दिए थे ना, तो मैं इसमें क्या बता रहा था कि दिन का तापमान भी जीवों को एक्टिव करता है। आप पुष्पीय पादप को देखे हो, कितने प्रकार के पुष्पीय पादप के बारे में आप जानते हो? दस, बीस, पच्चीस? क्या को पुष्पीय पादप का नाम बता सकते हो? नियति बताओ। अरे पुष्पीय पादप का नाम नहीं याद है? अरे फूल वाला गाछ के नाम जानते हो? तो वही बताओ ना, वही ना पादप हुआ, गाछ है ना हम लोग बोलते हैं ना उसको। बताओ।
रोज़ हुआ, उसके बाद अड़हुल का फूल, उसके बाद लिली,
हम्म हम्म
उसके बाद गेंदा
हम्म
और।
बस तुम बताओ सोनी, दो चार को तुम भी बताओ। तुम्हारा क्या नाम है? कुमकुम, तुम ही बताओ। अरे सब देखो, गेहूं मकई सब में पुष्प लगता है, ठीक? गेहूं मकई में पुष्प नहीं लगता है? बोलबे नहीं करता। गेहूं मकई में पुष्प लगता है? उसमें भी लगता है। सरसों उरसों भी लगल है, वो उसमें भी पुष्प लगता है। पुष्प का मतलब केवल वही फूल नहीं है कि जिसको हाथ में लेके घुमाए या भगवान पर चढ़ाए। ये तो हमारी आपकी इच्छा है कि क्या भगवान को चढ़ाए क्या नहीं चढ़ाए। आप ये गौर कीजिए, एक और देखिए यहाँ पे देखते होंगे संझा फूल उसका नाम दे दिए है, वो शाम में खिलता है, हम लोग तो उसका नाम क्या रख दिए, संझा फूल। कितना पुष्प है कि सुबह का टेम्परेचर में खिलता है, कुछ पुष्प होते हैं रात में खिलते हैं। ऐसा क्यों हो रहा है? उसमें कोई तो साइकिल ऐसा है ना, या किसी ऐसे चीज़ों से वो प्रभावित होता है ना, जो कि उसकी एक्टिविटी को, उसकी क्रियाओं को एक निश्चित समय पर संपादित करता है। तो बाबू वो ताप है, वो टेम्परेचर है। रात में खिलने वाले अधिकांश पुष्प कम ताप पर खिलने वाले होते हैं। सुबह में खिलने वाले पुष्प जो प्रारंभिक जो टेम्परेचर आ रहा है ना विकिरण में, उस पर खिलने वाले होते हैं, वो भी हल्का ज़्यादा ताप पर खिलने वाले होते हैं। और दोपहर में खिलने वाले पुष्प बहुत अधिक तापमान पर खिलने वाले होते हैं। शाम वाले भी फिर घटते हुए तापक्रम, यानी पहले ज़्यादा और फिर घटते हुए तापक्रम पर खिलने वाले होते हैं।
इसका एक बेहतरीन एग्जाम्पल देते हैं। सूरजमुखी के पौधा के खेत को कभी जाके देखो, अधिकांश जो उसका पुष्प होगा ना, शुरू शुरू में तो ऐसा भी होगा कि सूरज पूरब में उग रहा है तो उस साइड खिला हुआ है और शाम तक में हल्का हल्का वो क्या होगा, घूम जाता है। लेकिन जब पुराना हो जाएगा, जुआ जाएगा ना, मतलब आप सूखने वाला खेत में जाओगे तो आप ऐसा गौर नहीं कर पाओगे, तो क्या होगा, वो पूरब और दक्षिण साइड अधिकांश पुष्प उसका किधर घुमा हुआ रहता है, पूरब और दक्षिण साइड घुमा हुआ रहता है, क्योंकि उस साइड में क्या होता है, सबसे ज़्यादा ताप होता है। ठीक, सब लंबा समय तक क्या होता है, सूरज का प्रकाश रहता है। इसी आधार पर देखो ना, सोलर प्लेट जितना भी लगा हुआ छत पर देखे होंगे ना हर किसी का, तो क्या होगा, किधर, दक्षिण साइड, दक्षिण साइड ऐसे तिरछे करके रखा रहेगा, या पूरब से लेकर दक्षिण ऐसे कॉर्नर में ऐसे कर किधर, जैसे ये ईस्ट हो गया तो ईस्ट से हल्का कोण बनाते हुए किधर, कौन पॉइंट तक, साउथ पॉइंट तक क्या करेगा, मोड़ के, और तब ऐसे तिरछे रखते। तो ऐसा क्यों करते, क्योंकि लंबा समय तक उस पर क्या हो, सनलाइट आते रहता है। ठीक, तो इस तरह से क्या हम लोग देखते हैं कि ड्यूनल जो टेम्परेचर है ना, यानी दिवा ताप आवर्तिता है, जीवों की क्रियाओं को नियंत्रण करता है। क्या इसमें लिखाना पड़ेगा अलग अलग जीव को? आप देखिए बहुत सारे जीव रात में सक्रिय होते हैं, क्यों? कॉकरोच वगैरह क्यों रात में सक्रिय होता है? क्योंकि वो दिन में देख ही नहीं पाता है, उसका जो सिलियरी पेशियाँ है वो संकुचित हो जाते हैं और ठीक से उसे दिखाई ही नहीं देता। वो क्या होता है, नॉक्टर्नल एनिमल है, रात में एक्टिव होता है, कम प्रकाश में होता है। तो ताप में केवल ताप ही थोड़े है, ताप तभी है जब उसमें क्या, उसमें तो एनर्जी भी तो आ रहा है, लाइट भी तो आ रहा है नहीं, तो वो क्या होता है, रात में होता है। तो ये भी बाबू किस पर डिपेंड करता है, दिवा ताप आवर्ती ताप पर डिपेंड करता है। तो दिन में जो जीव एक्टिव रहते हैं वो अधिक ताप में, अधिक प्रकाश में एक्टिव रहने वाले होते हैं। तो तुम लोग दिन में एक्टिव रहने वाले हो, मतलब प्रकाश के साथ एक्टिव रहने वाले हो, और जो रात में एक्टिव रहने वाला होगा वो किसके साथ, अंधकार के साथ, यानी कि टेम्परेचर कम टेम्परेचर और कम प्रकाश या बिना प्रकाश में एक्टिव रहने वाले होंगे। तो ये क्या है, दिवा ताप आवर्तिता। दूसरा लिखिए मौसमी ताप आवर्तिता। दूसरा क्या लिखोगे, मौसमी ताप आवर्तिता। मौसम का क्या होता है, मौसम का अंग्रेजी क्या होता है, सीजन।
नहीं, ऋतु भी कह सकते हो, ठीक, लेकिन ऋतु का अंग्रेजी सीजन नहीं होता है। मौसम का अंग्रेजी क्या होता है? कहते हैं ना सीजनल फल है। हम लोग भी देखो बहुत यूज करते हैं सीजनल टर्म को, घर गांव घर में सब जो नहीं भी पढ़े अंग्रेजी वो यूज करते नहीं, सीजनल फल है, सीजनल सब्जी है। तो सीजन मतलब मौसम, खास ऋतु में होने वाले फल सीजनल कहते हैं। तो बाबू जो अलग अलग जो मौसम है ना, वो भी तापमान के द्वारा दिन के जो प्रकाशीय अवधि है ना उसके अनुसार निर्धारित होती है। सबसे लंबी प्रकाशीय अवधि कब होती है? गर्मी में होती है, जाड़ा में कि बरसात में? गर्मी में। उसमें अवधि क्या होता है? दिन का अवधि बड़ा होता है और जाड़ा में छोटा होता है। तो बाबू ये भी हमारे क्रियाओं को, अलग अलग जीवों की क्रियाओं को क्या करता है? प्रभावित करता है। यानी मौसम के अनुसार जो जीवों में अनुक्रियाएं प्रदर्शित होती है ना, किसके अनुसार? मौसम के अनुसार जो जीवों में क्रियाएं प्रदर्शित होती है उसे क्या कहते हैं? मौसमी आवर्तिता कहते हैं। ठीक, लिखिए, मौसम के अनुरूप अर्थात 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 मौसमी ताप के अनुसार जीवों द्वारा प्रदर्शित की जाने वाली, जीवों द्वारा प्रदर्शित की जाने वाली अनुक्रियाओं को, जीवों द्वारा प्रदर्शित की जाने वाली अनुक्रियाओं को क्या कहते हैं? मौसमी ताप आवर्तिता कहते हैं, थर्म सीजनल Thermoperiodicity कहते हैं, मौसमी ताप आवर्तिता कहते हैं, सीजनल Thermoperiodicity कहते हैं। आप देखिए जंतु से पहले इसमें पादप में देखते हैं। ठीक, आम में फल या मंजर कब लगता है? गर्मी में कि जाड़ा में? गर्मी में। आम में फल कब लगता है? गर्मी में। कभी जाड़ा में लगा है? समानता नहीं ही जाड़ा में लगता है। सरसों कब लगाते हैं?
कहता है गधा गर्मी में।
सर ठंडी में बोले।
तो गर्मी कौन बोला था?
ये वाला।
अभी देखो सरसों लगा हुआ है, गेहूं में कब फलन मतलब वृद्धि और फलन होती है? ठंड में, सर्दी में नहीं। कोई सुनते भी हो किसान ठंडा नहीं करते थे, हमार फसल मारल चल जेते। अरे फसल मारल क्या जाएगा, फसल तो बर्बाद होगा, मारल तुम चल जाएगा भूखल क्या। तो ये ठंडा में हो रहा है, आम में फलन क्या हो रहा है, गर्मी में हो रही। कुछ ऐसे भी होते जो कि बरसात के दिनों में होते हैं। सब ऋतु में हो पाता है? नहीं हो पाता है। तो यह जो अनुक्रियाएं हैं, यानी पौधों में पुष्पन की क्रियाएं, फूल खिलने की क्रिया किस पर निर्भर कर रही थी? दिन दिवा ताप आवर्ती ताप पर। लेकिन पुष्प लगने की क्रियाएं किस पर निर्भर कर रही है? अधिकांश में मौसम पर। कुछ पौधे हैं जिसमें सालों भर पुष्पन होते हैं, बहुत सारे अमरूद का पेड़ है ना जिसमें सालों भर पुष्प भी लगते हैं और सालों भर उसमें क्या होता है, फलन भी होता है। वो क्या क्या बोलते हैं हम लोग, उसको कहते हैं बरमसिया है। बारहों मास होता है, बारह महीना उसमें फलन होता है, उसको क्या बोलते हैं, बरमसिया बोल देते हैं। लेकिन अधिकांश में देखिए कि पुष्प के खिलने और बंद होने की क्रिया दिवा ताप आवर्तिता से निर्धारित होती है, जबकि उसमें पुष्पन की क्रिया यानी पुष्प लगने की क्रिया मौसमी ताप आवर्तिता से निर्धारित होती है। कहोगे जा सर ये गोल गोल घुमा दिए, नहीं गोल गोल घुमा दिए। मैंने कहा पुष्प के खिलने की क्रिया, पुष्प का खिलना और बंद होना अलग क्रिया है। यह किस पर निर्भर करती है? दिवा ताप आवर्तिता पर। पुष्प खिल कब खिलेगा, दिन में खिलेगा कि रात में खिलेगा। अब चलिए एक एग्जाम्पल देते हैं। कई पुष्पीय पादप का नाम लिए, कनेर का हम नाम लेते हैं, कनेर, कनेर हम लोग कहते हैं। क्या कहते हैं? हम बिहारी हैं, बिहारी हम लोग क्या बोलते हैं उसको? कनेर कहते हैं हम लोग। बोले तुम अपना ही नाम देख सकते हो कि तुम कहाँ का है। लक्षण मिले हमारे यहाँ का तो ठीक है, नहीं तो म्यूटेंट समझ जाना। म्यूटेंट मतलब उत्परिवर्तित। मैं आज बायोलॉजिकल गाली नहीं दे रहा हूँ, बोलते ना जेनेटिक डिसऑर्डर में हो तब जाके दिक्कत हो। हाँ, एक बढ़िया सा इसमें चुटकुला याद पड़ गया है, जो बदमाश बच्चा है उसके लिए। एक बार पूछा जाता है, विद्यार्थी पूछता है मास्टर से, सर बच्चों का जन्म होना वो किसका? सोशियोलॉजी। सोशियोलॉजी मतलब समाजशास्त्र होता है ना, उसका विषय है कि Biology का है कि जीव विज्ञान का टॉपिक है।
मास्टर ने क्या जवाब दिया पता है? Biology के मास्टर कहा कि तुम लोग कवियाटी करते हो, इसके पास तो नॉलेज ही होते कवियाटी भरल है जितना सोचोगे ना। उसने कहा कि यदि बच्चा का चेहरा मोहरा माँ बाप से मिले तो Biology का, समझ गए ना। दूसरा लाइन क्या बोला, और यदि माँ बाप से नहीं मिले तो सोशियोलॉजी, समाजशास्त्र का। तो ध्यान रखा करना, ठीक। तो जितना पूछे उतने जवाब देना, नहीं तो Biology में बढ़िया बढ़िया टर्म है, गाली मास्टर देगा आज, समझ में आएगा छः महीना बाद, कभी कभी तो यहाँ से निकल जाएगा तब समझ में आएगा, ठीक। हम गुस्सा करके अपना खून क्यों जलाए, अच्छे अच्छे शब्दों का चुन लिया करेंगे क्या। तो मैं बता रहा हूँ तो पुष्प का खिलना, लेकिन बताओ तो क्या सब मौसम में कनेर में पुष्प लगता है? कब लगता है? सामान्यतः बरसात के दिनों में उसमें लगते हैं। सावन उवन में देखते हो भोला बाबा खूब चढ़ाते हो, तो उसी अवधि में। अभी कनेर में पुष्प है कोई जाके देखो तो। तो देखिए बाबू, पुष्प लगना, पुष्प लगना यानी कि पौधा में पुष्पन कब होगा, ये मौसमी ताप आवर्तिता है। और ये लगना, पुष्प का लगना, और ये खिलना हो गया कि रात में खिलेगा कि दिन में खिलेगा, कि सुबह खिलेगा कि शाम में खिलेगा, वो क्या है? दिवा ताप आवर्तिता है। समझ में आई बात को? अब तो गोल गोल नहीं था ना, पहला बार कोई चीज़ को सुनते हैं ना और कंसस नहीं रहते हैं तब दिक्कत होती है। कंसस होके पहला बार सुन लोगे तो फिर ज़िंदगी में दिक्कत नहीं होगी, ठीक। तो मैं क्या बता रहा, मौसमी ताप आवर्तिता। तो मौसमी ताप आवर्तिता हम क्या कि मौसम के अनुसार पादप में तो बहुत एग्जाम्पल दे दिए, क्या जंतु में भी इसका एग्जाम्पल है? जंतु में है इसका एग्जाम्पल? यस या नो बोलो। जी सर है। अब देखिए ना, बहुत सारे जो जंतु हैं वो किसी खास ऋतु में, किसी खास मौसम में बच्चों को जन्म देती है, ठीक। एक भी एग्जाम्पल बता सकते हो जो किसी खास ऋतु में बच्चों को जन्म देती है? कुत्ता के बच्चा देखते हो जून जुलाई में जन्मता है?
नो सर।
नो सर। तब कब जन्मता है?
ठंडी।
क्या यो जून जुलाई में देखे हो जन्मते हुए? नहीं देखे होगे। तो बताने में क्या था, जब हम गलत बोल रहे हैं तो तुरंत पकड़ रहे हो, तो ये बात पहले से क्यों नहीं सोचते हो? पहले सोचना चाहिए ना। तो कुछ जन्म वो अलग पढ़ाएंगे कि कुछ जन्म के आधार पर क्या होता है, जन्म निरपेक्ष होते, कभी भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे प्रजनन भी क्या है, किस पर निर्भर किया?
नो।
मौसम पर, मौसमी ताप आवर्तिता पर। एक बात और बताएं, मुर्गियों को लंबी अवधि तक ना दिन का तापमान और दिन जैसा यदि उसको आभास करा दिया जाता है परिस्थितियां, तो बिना निषेचन के भी अंडे दे देती है, अनफर्टिलाइज्ड एग दे देती है। किसका एग्जाम्पल है? वो है मौसमी ताप आवर्तिता का। अब वहां पे क्या करते, गौर से देखिएगा, मैंने जानकर बोला है ये बात, क्योंकि आजकल जो जितना जेनेटिकल मॉडिफाइड हम लोग जीव को तैयार कर लिए हैं वो इस क्रिया को प्रदर्शित करने में रोकते हैं। वो अंडे एक निश्चित ऋतु में दे रही है, कुछ दिन को छोड़कर सालों भर अंडे नहीं देती मुर्गियां, तो मौसमी ताप आवर्तिता का था। लेकिन जब उसको लंबे समय तक दिन की अनुभूति करा के अंडे को प्राप्त किया जाता है तो वो किसमें आ गया? दिवा ताप आवर्तिता आ गया। ठीक, तो इस प्रकार से क्रिया, जैसे कि पुष्पन में, पुष्पन, पुष्प लगने की क्रिया क्या है? मौसमी ताप आवर्तिता है, और उसका खिलने की क्रिया है वो दिवा ताप आवर्तिता है। इस सब चीज़ को, ये जो डिफरेंसेज है इसको समझना होगा। तो मौसमी ताप आवर्तिता में एक एग्जाम्पल लिख लीजिए। बहुत से पादपों में वृद्धि, पुष्पन, फलन, प्रकीर्णन, प्रकीर्णन इत्यादि इत्यादि मौसमी ताप आवर्तिता के कारण होती है। मौसमी ताप आवर्तिता के कारण होती है। तो बहुत से जंतु भी, तो बहुत से जंतु भी, बहुत से जंतु भी क्या होते हैं? बोल ही नहीं रहे हो। हम्म? किसी खास मौसम में प्रजनन जैसी जैविक क्रिया को संपादित करते हैं, प्रजनन जैसी जैविक क्रिया को संपादित करते हैं।
क्रिया को संपादित करते हैं। यहाँ तक कोई दिक्कत? किसी को यहाँ तक में कुछ पूछना भी है तो ठीक है, नेक्स्ट वीडियो तक के लिए धन्यवाद। अभी तक भी आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे YouTube channel biology है Prakash Sir AP को जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, जिससे इस तरह के इंटरेस्टेड वीडियो आपको मिलते रहे।